नमस्कार स्वगत है आपका हमारे अचार जागिंद्र विशाज चैनल पर शनीवार की दिन चुप चाप फेंक दे यहां पांच काली मिर्च बड़े से बड़ा दुस्मन भी घुटने टेक देगा दूरभाग होगा दूर चमकेगी किस्मत जीबन में कभी कभी अपने ही सत्रो हो जाते हैं और प्रोसी तो होते ही हैं अब ऐसा नहीं है कि हर कोई सत्रो है अपने भी होते हैं अच्छे भी होते हैं पर अधिकतर लोग जलन ही रखते हैं आपके केडियर से आपके परसनाल्टी से आपके खुसाली से, जलने वाले कोड़ टोपिक नहीं चाहिए बसवर जलते ही रहते हैं किशन किसी काम पर ब्योधान डालते ही रहते हैं कभी तो इतने जादा वो परिषान करते हैं कि आप फार जाते हैं अब ऐसे में क्या करें के सबकुछ बेहतर हो जाए क्या करें कि सब कुछ ठीक हो जाए आज हम काली मिर्च की बात करेंगे देखे काली मिर्च अगर हम जोतिस की माने तो इसके बहुत शारे प्रयोग होते है टोने तोटकी किया जाते है सिंपल से चीज है आपके किचन में होगी काली मिर्च और भोजन में भी इसका इस्तमाल किया जाता है ताकि स्वास्त बहतर रहे नाकरात्मक शक्तियां इस से दूर रहती है घर में शुब और अच्छे वाता वरण का प्रिवेश होता है काली मिर्च के रखने से भाग को बदल का रख देती है ये काली मिर्च मानता कि अगर आप घर में सनी देव की शाढ़े साती धहया परिशान करें तब आप सनी वार के दिन काली कपड़े में थोड़ा सा काली मिर्च रख लें और कुछ सिक्के रख लें काली धागे के साहरे बांद कर किशी को दान कर दें या पीपल के नीचे रख दें किशी भी मंदिर के सीढ़ी पर भी रख शकते हैं तो सनी देव के प्रकोप से मुक्ति मिलेगी और सनी देव की पिड़ाएं सांत होंगी तो ये था शिंपल सा प्रयोग इसको आप कर सकते हैं रोजी रोजगार की समय से अभी दूर होगी और जीवन में बहुत शारी परेशानियों से बाहर निकल आएंगे कई बार क्या होता है कि आप दिन वदिन उलस्ते चले जाते हैं किशी न किशी चीज में कभी बीमारियों में परेसान कर देती है तो कभी धन की समस्याएं कभी पारिवारिक टेंसन बहुत तरह की जीवन में टेंसन होते हैं तब क्या करेंगे, बहुत सिंपल सा काम करना है, शनिवार के साम काली मिर्च के आप पंच दाने ले लें, शनिवार की रात को आप साम हो या फिर रात में यानिकी समय कर सकते हैं, लेकिन कुछ अंधेरा हो जाए, यानिकी सुर्यास्त के बाद ही आपको ये उपाय करना है, त जब इसको आप अपने सर से साथ वार उल्टे वार ले घर में ही फिर इसे किसी चीज में रखकर आप किसी ऐसे स्थान पर खड़े हो जाएए चले जाएए जहां पर चवराहा हो और जहां पर लोग यानि कि आपको रोके ना टोके ना देखे ना लेकिन ज़्यादा सुनसान जगह पर मत जाएएगा और आप पूर्ब दिसा की और मुख करके खड़े हो जाएए एक के करके चार काली मिर्च चारो दिसाओं में फेंक दें अपनी मनोकामना बोलते हुए ये घर में आकास्मिक धन कलाब होगा और जीमन की बहुत सारे परिशानियों से आप बाहर निकल पाएंगे तो आज हम सत्रो मुक्ती के लिए एक छोटा सा प्रयोग बताएंगे बहुत सिंपल है देखें काली मिर्च आपको लेने हैं साथ यानि की काली मिर्च आपको ले ले पांच ले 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 या फिर जितने सत्रों है उतने ले लीजिए आप काली मिर्च माल लिजे अगर सत्रू ज़्यादा परिसान करे अपनी हो या फिर पराय हो कोई भी हो सत्रू तो सत्रो हो एक हो या फिर ज़्यादा हो सब का नाम ले लिजे आपको ये पांच काली मिर्च ले ली है अब इसको किसी भारी वस्त से दवा कर इसको थोड़ा सा कूछले महीन कर पौडर बना लें, जो मार्केट में मिलता है उसको मत लीजेगा, आपको मार्केट से साबूत काली मिर्ची लेकर आना है, और किसी भारी वस्त से अपने घर पर ही दवा के महीन कर लें, अब इसको गाय के कच्चे दोध भी मिलाकर किशी भी शनिवार या शोंबार्क दिन जा भी दूर होंगी और घर में सत्रों से भी परिशानी नहीं होंगी। माल लिजे कि ज्यादा सत्रों परिशान करें या फिर आपको नकरात्मक उर्जया ज्यादा बढ़ गई है। जीवन में टेंसन बढ़ गए हैं परिशानी बढ़ गई हैं तब एक सिंपल सा प्रयोग आपको जिनों को दोर करेगा सत्रों को सांद रखेगा आपकी जीवन में अगर कहीं कोई रास्ता नहीं बिल पा रहा है आपको लगते हैं जिसे दिसा भटक गए हैं या फिर आपको लगते हैं जिसे लक्ष से भटक रहे हैं चाह कर भी कुछ नहीं कर पा रहें, तब एक सिंपल सा काम कीजिए, आपको क्या करना है कि किसी कागज में थोड़े से आपको काली मिर्च लेना है, सत्रों को नाम लिख लीजेगा कागज पर और उसी कागज पर काली मिर्च लेना है, और पीपल के ब्रिच के पास लेकर काली मिर्च लें, तीन बार उल्टे बार के अपने घर के मुख दरवाजे के बाई और फेंक दें, तो आपके घर में निगविटी दूर होगी और स्वास्त में लाव होगा, यह फिर आपको लगता है जिसे घर में बहुत सारी गलत एनरजी भर गई है, तो फिर आप काली म एनिक इसके प्रयोग से हर मुश्कलों से मुक्ति मिलेगी और क्रिपा बरसेगी तो पर सण होंगे जरू को लाइक करियेगा जैनलों को सब्सक्राइब करिएगा